चंद्रयान तीन लॉंच करने के बाद इसरो एक के बाद एक नय किर्थिमान रचने के लिए तफ़ पर है इसी कड़ी में भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संग्र्थन ने रविवार को PSLV लॉंच कर छे और सेटलाइट्स को अंतरिक्ष में भेजा है इसरो ने श्री हरी कोटा स्थित केंद्र से पोलर सेटलाइट्स लॉंच वहीकल के जरिये संगपूर के 6 सेटलाइट्स को सक्सेस्फुली इच्छत कक्षाओं में स्थापत किया है इस खास मौके पर इसरो के चेर्मेन S. सूमनाथ ने इसरो के नेक्स्ट गोल यानि की अगले लक्ष को शेयर किया है और बताया है कि अगले कुछ ही महीनों में इसरो GSLV लॉंच सहित कई रोमान चक मिशनों को अंजाम देने वाला है इसरो ने अपना टाइम टेबल तयार कर लिया है और बस एक के बाद एक अपने मिशनों को लॉंच करने की तयारी में जुट गया है इसरो के महत्वपूर्ण मिशनों के बारे में बात करते हुए चेर्मेन सोमनाथ ने भविश के लाँच अभियानों की जानकारी भी है चेर्मेन सोमनाथ के अनुसार इसरो अगस्त के महीने या सितंबर की शुरुआत में एक और PSLV मिशन लाँच करने जा रहा है इस PSLV लाँचिंग के जरीए इसरो अपने सबसे महत्वपूर्ण मिशन में से एक गगन्यान का भी परिक्षन करेगा इसरो का गगन्यान परिक्षन वाहन तयार हो रहा है वर्दमान में इसे असेंबल किया जा रहा है और जल्द ही PSLV लॉंचिंग के जरीए गगन्यान मिशन की दिशा में एक और कदम आगे बढ़ाया जाएगा आपको बता दे कि गगन्यान मिशन इसरो के भावी मिशन में एक है गगन्यान इसरो के तीन अंतरिक्ष मिशन का एक ग्रुप है इसमें दो अभियान मानव रहित है जबकि तीसरे में मानव को भी अंतरिक्ष में भेजा जाएगा गगन्यान मिशन के तहत इसरो तीन सदस्यों का एक दल तीन दिनों के लिए अंतरिक्ष में भेजेगा इसरो की योजना प्रत्वी के सबसे लोर ओर्बिट में मानव यान भीजने की है अंतरिक्ष विभाग के सचीव सोमनाथ ने भविश के प्रक्षिपणों के बारे में बताया है कि इसरो अपने तीसरे विकासात्मक मिशन INSAT-3DS को लॉंच करेगा INSAT-3DS की लॉंचिंग के लिए SSLV के साथ-साथ GSLV यानी Geosynchronous Satellite Launch Vehicle की योजना बनाई जा रही है GSLV Geosynchronous Satellite Launch Vehicle है ये भूस्तिर उपगरह प्रक्षेपण यान अंतरिक्ष में उपगरह की प्रक्षेपण में सहायक यान है GSLV का इस्तमाल अब तक 12 लॉंच में किया जा चुका है ये यान उपगरह को प्रत्वी की भूस्तिर कक्षा में स्थापत करने में मदद कटा है आपको बता दे कि PSLV इस्रोद्वारा विक्सित किया गया छटा लॉंच भी कल है और अगस्त 2022 के साथ इस साल फरवरी में भी इसकी दो सफलता पुर्वक उड़ाने हो चुकी है इस्रो के अगले लक्षे गगन्यान मिशन को लेकर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही वीडियोज के लिए बने रही है न्योंग जैटीन हिंदी ओरिजिनल्स पर